नमस्कार दोस्तों, आइए हम बात करते हैं एक ऐसी बीमारी जो दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है, यानी हम बात कर रहे हैं heart attack के बारे में। क्या है heart attack, कैसे होता है और इससे बचने का क्या-क्या उपाय हैं। हमारा शरीर जो बना है करोड़ों अरबों कोशिका से मिलकर, यानी करोड़ों अरबों सेल से मिलकर। इन सब करोड़ों अरबों सेल को जीवित रहने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है और इन सब करोड़ों अरबों सेल को ऑक्सीजन पहुंचाने का काम हृदय करता है। हमारे शरीर को दो तरह के नलियों द्वारा पूरा ऑक्सीजन पहुंचाया जाता है। एक का कार्य होता है शुद्ध रक्त को पहुंचाना और एक का कार्य होता है अशुद्ध रक्त को पहुंचाना। धमनी, इसका कार्य होता है ऑक्सीजन युक्त रक्त को हृदय से लेकर पूरे शरीर को पहुंचाना, जबकि सीरा, इसका कार्य होता है पूरे शरीर से कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त को हृदय को पहुंचाना होता है। इस तरह हमारे शरीर में पूरे एक तरह से सर्कल चलता रहता है। हमारा हृदय हमारे शरीर की तरह ही सेल और टिश्यू से मिलकर बना हुआ है, इसलिए इसको भी खून की ज़रूरत पड़ती है। अब हमारे हृदय को जो हमारे हृदय को जो धमनी खून की सप्लाई करती है उसको हम कहते हैं कोरोनरी धमनी। अब बात करते हैं कि heart attack kyo aata hai. कोरोनरी धमनी में कोलेस्ट्रॉल लेवल के बढ़ने के कारण कोलेस्ट्रॉल धीरे-धीरे कोरोनरी धमनी में चिपकने लगता है, जिसके कारण रक्त की सप्लाई पूर्ण रूप से नहीं हो पाती है और धीरे-धीरे रक्त की सप्लाई बंद हो जाती है, जिसको हम heart attack कहते हैं। अब बात करते हैं कोलेस्ट्रॉल क्या होता है। कोलेस्ट्रॉल घी या मोम जैसा एक पदार्थ होता है। कोलेस्ट्रॉल लेवल तली हुई चीज़ खाने से बढ़ता है। बचाव, अपने वजन को मैनेज करें, ब्लड प्रेशर हमेशा चेक करवाते रहें, तली हुई चीज़ कम खाएं। यदि मेरे द्वारा दिया गया जानकारी अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।